जी तो आज हम स्टार्ट करने लगे हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक जो कि है hypothalamus and pituitary. Hypothalamus and pituitary के हवाले से आप लोगों ने कुछ चीज़ें याद रखनी हैं कि ये hypothalamus और पिट्यूटरी को एंडोक्राइन का आप कह सकते हैं कि कंट्रोल सेंटर कहा जा सकता है। एंडोक्राइनोलॉजी जब हम पढ़ते हैं, एंडोक्राइनोलॉजी क्या होती है? एंडोक्राइनोलॉजी होती है कि कुछ ऐसे ऑर्गन्स को स्टडी किया जाए जो कि Hormones बनाते हैं, जो कि कुछ सक्रीशंस करते हैं जिनको हम Hormones बोलते हैं, जो कि पूरी बॉडी के अंदर तहलका मचाती हैं। कोई किसी चीज़ को बढ़ा रहा होता है, कोई किसी चीज़ को कम कर रहा होता है। मिसाल के तौर पे ये गले के अंदर एक हार्मोन है हमारे, सॉरी ग्लैंड है हमारे पास, थायराइड ग्लैंड। ये हमारे पास हार्मोन सक्रीट करता है टी थ्री और टी फोर। अब ये T three T four blood के ज़रिए पूरी बॉडी के अंदर किसी भी ऑर्गन के अंदर जाते हैं और वहाँ पे अपना इफेक्ट दिखाते हैं। ओके, कुछ Hormones के टारगेटेड ऑर्गन्स भी होते हैं जिनके ऊपर उन्होंने जाके एक्ट करना होता है, और कुछ थ्रू आउट बॉडी के अंदर वर्क करते हैं। कहीं पे जाके ये क्या करवाते हैं, कहीं पे जाके क्या करवाते हैं। तो ये और भी बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं, सॉरी ग्लैंड्स होते हैं। अब हम चलते हैं आगे, मैं आपको बताता हूँ। ये एक इमेज है एक मेल और फीमेल की। यहाँ पे जितने भी आलमोस्ट ग्लैंड्स हैं उनकी यहाँ पे प्रेजेंटेशन आपको दिखाई हुई है। सबसे पहले हम देख रहे हैं यहाँ पे थायराइड है, थायराइड के साथ एक और ग्लैंड होता है जिसको पैराथायराइड बोलते हैं। नीचे आए तो थाइमस होता है। उसके बाद आप लोग जब जीआईटी पढ़ते हैं पेंक्रियाज आप देखते हैं, किडनीज़ के ऊपर एड्रीनल ग्लैंड मौजूद होता है। इसी तरह टेस्टीज़ भी कुछ हमारे पास Hormones रिलीज़ करते हैं, तो इनको भी आप ग्लैंड कह सकते हैं। तो इसी तरह फीमेल के अंदर भी थायराइड और पैराथायराइड और इसी के साथ साथ थाइमस और फिर पेंक्रियाज, एड्रीनल ग्लैंड जो कि किडनीज़ के ऊपर पड़ा है। ओवरीज, ओवरीज जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है, वो भी आगे से हार्मोन रेगुलेशन के ज़रिए ही अपने मामला चला रहे होते हैं। प्लेसेंटा, प्रेगनेंसी के दौरान प्लेसेंटा जो बनता है वो भी हार्मोन रिलीज़ करता है। तो ये तमाम के तमाम जितने भी मैंने आपको ग्लैंड दिखाए हैं, ये कोई ना कोई हमारे पास हार्मोन बना रहे होते हैं। मुख्तलिफ़ लोकेशंस हैं इनकी। थायराइड को देखें आप, बिल्कुल नेक के अंदर है, थाइमस थोड़ा नीचे है, उसके बाद पेंक्रियाज यहाँ पे है, एड्रेनल ग्लैंड किडनीज़ के ऊपर पड़ा हुआ है। तो ऐसे इनकी भी डिफरेंट लोकेशंस हैं। अब ये इस तरह नहीं होता कि ये मुंह उठा के अपनी तरफ से ही मुख्तलिफ Hormones बनाते रहें, सक्रीट करते रहें और मामलात ख़राब करते रहें, क्योंकि ऐसे तो क्योस होगा। बॉडी क्योस से नहीं चल सकती। बॉडी एक ऑर्गेनाइज्ड मैकेनिज़्म के तहत चलती है।
कोई कंट्रोल सिस्टम होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। तो इसी कंट्रोल सिस्टम के लिए हमारे पास कुछ एक मास्टरमाइंड बैठा हुआ है जो हमारे ब्रेन के अंदर मौजूद है, जिसको हम बोलते हैं pituitary and hypothalamus, pituitary and hypothalamus. अब पिट्यूटरी एंड hypothalamus को ये तो मैं ग्लैंड्स दिखा रहा हूँ, एक और ग्लैंड भी यहाँ पे ब्रेन के अंदर होता है जिसको पाइनियल ग्लैंड बोलते हैं, इसको भी आपने याद रखना है, इसका भी हम फंक्शन देखेंगे एंडोक्राइन के अंदर। तो pituitary gland और hypothalamus ये हमारे पास क्या करते हैं, ये कंट्रोल कर रहे होते हैं बाकी तमाम के तमाम आ, हमारे पास ग्लैंड्स को कि वो हार्मोन की सक्रेशन को बढ़ाएं या कम करें, मोस्टली मोस्टली। <clears throat> तो कईयों के ऊपर इनका इफ़ेक्ट नहीं भी होता, लेकिन 90% हमारे पास ये तमाम के तमाम ग्लैंड्स को कंट्रोल कर रहे होते हैं किसी ना किसी तरीके से। तरीका क्या होता है? तरीका वही है जो ग्लैंड्स का है, तरीका वही है जो ग्लैंड्स का है। ग्लैंड क्या बना रहे हैं? हार्मोन। तो सेम इसी तरह पिट्यूटरी और hypothalamus भी क्या बनाएंगे? Hormones. ओके, पिट्यूटरी और hypothalamus भी क्या बनाएंगे? Hormones बनाएंगे। पिट्यूटरी और hypothalamus के भी हम बात करेंगे डिटेल के साथ। ये कुछ स्पेसिफिक एरियाज़ हैं ब्रेन के। Hypothalamus क्या है? एक एरिया है ब्रेन का। इसी तरह पिट्यूटरी क्या है? वो भी एरिया है ब्रेन का, पी शेप होता है, ओके, और वो वहाँ पे मौजूद होता है जो सारे के सारे कंट्रोल कर रहे होते हैं पूरे के पूरे एंडोक्राइन के ग्लैंड्स को। मेरी बात समझ आ रही है आपको? अब ये करता कैसे है? इसने भी हार्मोन बनाने हैं, ओके। ये अब मैं इमेज आपको ग्लैंड्स की दिखा रहा हूँ जो कि हार्मोन बनाते हैं, तो मैंने इसी में पिट्यूटरी और hypothalamus भी एज आ आपको ग्लैंड दिखाया हुआ है, ना कि मास्टर के तौर पे। मेरी बात आप गेट करें, मैं यहाँ पे सारे ग्लैंड लिखे हैं, सारे ग्लैंड ड्रॉ किए हैं, तो पिट्यूटरी और hypothalamus भी यहाँ पे एज आ ग्लैंड है। तो इन ये क्यों ग्लैंड हैं? क्योंकि ये अपनी जो मामलात हैं वो कैसे चला रहे होते हैं, कैसे कंट्रोल कर रहे होते हैं बाकी ग्लैंड्स को, with the help of hormones. Okay, with the help of hormones. ये हार्मोन बनाते हैं, वो हार्मोन जाते हैं। मिसाल के तौर पे अभी हम बात करेंगे डिटेल से। एक हार्मोन यहाँ पे hypothalamus में बना। Hypothalamus सबसे ऊपर वाला हिस्सा है, मतलब कि आप कह लें कि जर्नल, फ़ौज का जर्नल जैसे होता है, ऐसे ही जनरल जो है वो हमारा hypothalamus है। उसने आगे ऑर्डर देना है पिट्यूटरी को, ओके, और पिट्यूटरी ने आगे ऑर्डर देना है इन तमाम के तमाम ग्लैंड्स को। ये ऑर्डर कैसे दिया जाता है ये मैं आपको वही बता रहा हूँ कि ये ऑर्डर देने के लिए भी हार्मोन निकाले जाते हैं। क्लियर? अब ये बात क्लियर हो गई है तो हम आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे एक और पॉइंट, एक तो ये पिट्यूटरी और hypothalamus क्या कर रहे हैं, मैंने आपको बता दिया कि कंट्रोल कर रहे हैं ग्लैंड्स को।
एक बात। दूसरी बात, इनके अंदर कुछ ऐसे Hormones भी बनते हैं जो कि कंट्रोल का काम नहीं कर रहे होते, बल्कि वो बजाते खुद एक्शन परफॉर्म कर रहे होते। मिसाल दीजिए जी, मिसाल दे देते हैं जी। अब पिट्यूटरी के अंदर हमारे पास एक हार्मोन बनेगा जिसको हम प्रोलैक्टिन बोलते हैं। प्रोलैक्टिन एक हार्मोन है, पिट्यूटरी के अंदर बना, उसने डायरेक्टली जाके डायरेक्टली जाके फीमेल के जो मेमरी ग्लैंड है, यहाँ पे एक और ग्लैंड भी आना चाहिए था, मेमरी ग्लैंड, ओके। तो मेमरी ग्लैंड ड्यूरिंग लैक्टेशन, जब बच्चा जो है वो मिल्क पी रहा होता है, माँ का दूध पी रहा होता है, तो प्रोलैक्टिन ही होता है जो कि मिल्क की हमारे पास प्रोडक्शन और उसकी एक्सक्रीशन के अंदर हेल्प आउट करता है, ओके। ये ऑक्सीटोसिन का भी रोल होता है यहाँ पे, लेकिन मेन रोल जो होता है फॉर्मेशन ऑफ मिल्क का, वो प्रोलैक्टिन ही करवा रहा होता है, अंडरस्टैंड। तो ऐसे अब पिट्यूटरी ने किसी को जो है ना वो कंट्रोल नहीं किया, बल्कि डायरेक्टली मिल्क की इजेक्शन कराई, डायरेक्टली कंट्रोल। और दूसरी तरफ पिट्यूटरी से या hypothalamus से कुछ हार्मोन निकलेंगे, वो जाके, जैसा कि मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ, जैसा कि हमारे पास थायराइड ग्लैंड है, यह है थायराइड ग्लैंड यहाँ पे। अब पिट्यूटरी और hypothalamus क्या करेंगे, कोई ऐसे हार्मोन बनाएंगे। सबसे पहले थैलेमस की बात, hypothalamus की बात करें, यहाँ से निकलेगा thyroid releasing hormone T R H, thyroid releasing hormone, वो जाएगा पिट्यूटरी के ऊपर, पिट्यूटरी से एक और हार्मोन निकलेगा T S H, thyroid stimulating hormone. अब वो थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन किधर आएगा, यहाँ पे थायराइड के ऊपर, और थायराइड से क्या कहेगा कि अपने फाइनल Hormones निकालो जो टी थ्री और टी फोर, और टी थ्री और टी फोर भी आगे जाके मुख्तलिफ फंक्शन परफॉर्म करते हैं। इसी बुनियाद पे हम पिट्यूटरी के Hormones को कहते हैं ट्रॉपिकल और non tropical hormones. Tropical hormones ऐसे Hormones होते हैं जो कि किसी ऑर्गन को जाके अफेक्ट करेंगे, किसी अगले ग्लैंड को अफेक्ट करेंगे, और नॉन ट्रॉपिकल जिनका डायरेक्टली फंक्शन होता है, जैसा कि प्रोलैक्टिन के मैंने एग्जांपल दी। ये तमाम की तमाम बातें अभी हम करेंगे, मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ कि बात क्या चलने लगी है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने एग्जांपल दी है आपको थोड़ा सा समझाने के लिए कि कैसे ये वर्क करता है। इसको बोलते हैं डिफरेंट एक्सेसेस। हमने इसको कैसे बयान करना है एक्सेस की सूरत में। एक्सेस से क्या मुराद है, कनेक्शन। कनेक्शन के यहाँ पे लिखा हुआ है hypothalamus pituitary adrenal axis, hypothalamus pituitary adrenal, इस तरह के मुख्तलिफ एक्सेस होते हैं। Hypothalamus pituitary adrenal एक्सेस के अंदर क्या होता है, hypothalamus से एक हार्मोन रिलीज होगा जिसका नाम है C R H, C R H, okay. C R H से आगे जाके पिट्यूटरी से क्या रिलीज़ करवाना है, ए सी टी एच, और ए सी टी एच ने जाके एड्रीनल कॉर्टेक्स के ऊपर, टारगेट ऑर्गन क्या है, एड्रीनल कॉर्टेक्स। इसी तरह थायराइड के मैं आपको एग्जांपल दे चुका हूँ। तो ऐसे ही ये सारा का सारा कंट्रोल मैकेनिज्म चलता है, ओके। अब लेट्स सपोज एड्रीनल से कुछ हार्मोन बने और उनकी कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हो गई, तो इस कंसंट्रेशन को सेंस कौन करेगा? ये हमारे पास hypothalamus सेंस करेगा या पिट्यूटरी सेंस करेगा। तो वो क्या करेंगे, इन हार्मोन की कंसंट्रेशन को कम कर देंगे जो कि इसको आके स्टिमुलेट कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये हार्मोन बन रहे हैं। ओके, थायराइड क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है, मैं इसकी एग्जांपल देता हूँ। Hypothalamus से क्या निकला, TRH, आगे जाके उसने क्या निकाला पिट्यूटरी से, TSH, और जाके ये लगा थायराइड के ऊपर और क्या निकाल दिया इसने, टी थ्री और टी फोर। ओके, टी थ्री और टी, अब टी थ्री और टी फोर की कंसनट्रेशन ब्लड में बहुत ज़्यादा हो गई है, इसको सेंस करेगा hypothalamus भी और पिट्यूटरी भी, तो TSH और TRH की कंसनट्रेशन को क्या कर देंगे, कम कर देंगे, ताकि थायराइड ग्लैंड जो है वो टी थ्री और टी फोर ना बने। क्लियर? बिल्कुल इजी पीजी। अब hypothalamus और पिट्यूटरी का जो कनेक्शन है उसको देखते हैं, उसको समझते हैं कि ये कैसे अपने मामला चला रहे होते हैं। आइए उसके ऊपर नज़र डालते हैं। इस इमेज के अंदर आपको इस चीज़ को समझाया गया है। सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पे ढूंढना है कि पिट्यूटरी कहाँ पे है और hypothalamus कहाँ पे है। ये जो ये ब्रेन का हिस्सा है एक, ओके, तो ये सारा का सारा ऊपर वाला हिस्सा ये क्या है, ये hypothalamus है, और नीचे वाले दो आपको जो बॉल्स नज़र आ रहे हैं ये पिट्यूटरी के हैं। दो बॉल्स आपको किसके नज़र आ रहे हैं, पिट्यूटरी। और ये देखें आपस में इनका एक कनेक्शन है। अब ये दो कलर हैं पिट्यूटरी के अंदर, एक आगे आपको एक कलर नज़र आ रहा होगा और एक पीछे आपको एक कलर नज़र आ रहा होगा। अब ये दो कलर्स क्यों हैं, इनकी भी कहानी समझते हैं। तो पिट्यूटरी को हमने दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया हुआ है। पिट्यूटरी को जब हम स्टडी करते हैं उसके दो पार्ट्स होते हैं, एक anterior pituitary और एक हमारे पास होता है पिट्यूट पोस्टीरियर pituitary. Anterior pituitary का दूसरा नाम होता है अडीनो हाइपोफाइसिस। क्या नाम होता है? अडीनो हाइपोफाइसिस। और यहाँ पे लिखा भी होगा कहीं पे, ये अडीनो हाइपोफाइसिस लिखा हुआ है। और ये क्या निकालता है, यहाँ से बहुत सारे हार्मोन निकलते हैं, T S H, F S H, L H यहाँ पे लिखे हुए हैं बहुत सारे, छः हार्मोन यहाँ पे लिखे हुए हैं। ओके, ये सारे के सारे जाके क्या करेंगे, मुख्तलिफ ऑर्गन्स के ऊपर अफेक्ट करेंगे या ग्लैंड के ऊपर अफेक्ट करेंगे और आगे से कंट्रोल मैकेनिज्म को चलाएंगे। इसी तरह पोस्टीरियर पिट्यूटरी की जब मैं बात कर, करता हूँ तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी का भी एक दूसरा नाम है, उसका नाम क्या है, न्यूरो हाइपोफाइसिस। यहाँ पे लिखा हुआ न्यूरो हाइपोफाइसिस। Anterior pituitary का नाम क्या था, अडीनो हाइपोफाइसिस। पोस्टीरियर पिट्यूटरी का नाम क्या है, न्यूरो हाइपोफाइसिस। ये दोनों पिट्यूटरी के पार्ट्स हैं। फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि anterior pituitary जो है, anterior pituitary यहाँ पे हार्मोन खुद बनाता है pituitary gland. दोबारा से सुनिएगा, anterior pituitary जिसको हम अडीनो हाइपोफाइसिस भी बोलते हैं, यहाँ पे हार्मोन खुद बनाएगा पिट्यूटरी। पिट्यूटरी ने यहाँ पे हार्मोन बनाने हैं और सक्रिएट करने हैं। कौन कौन से, T S H, F S H, L H यहाँ पे लिखा हुआ है।
जबकि पोस्टीरियर पिट्यूटरी जो सा है, जिसको हम न्यूरो हाइपोफाइसिस बोलते हैं, इसके जो हार्मोन होंगे उनको हम बोलते हैं ऑक्सीटोसिन और एडीएच, ऑक्सीटोसिन ऑक्सीटोसिन और एडीएच, ये दो ये दो इसके हार्मोन हैं। लेकिन क्या पोस्टीरियर पिट्यूटरी ये हार्मोन खुद बनाता है? नहीं, ये खुद नहीं बनाता, बल्कि hypothalamus में कुछ एरियाज़ होते हैं। देखें ये एरिया और ये एरिया, इनको भी हम तफसील से देखेंगे। ये एरिया को बोलते हैं पैरा वेंट्रिकुलर न्यूक्लियाई और इस एरिया को क्या बोलते हैं? सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियाई। तो hypothalamus में बहुत सारे एरियाज़ होते हैं, अभी हम उनको तफसीलन देखेंगे कौन कौन सा एरिया कौन कौन सा हार्मोन सक्रीट कर रहा है। तो पैरावेंट्रिकुलर एरिया और सुप्रा ऑप्टिक एरिया, यहाँ पे क्या बनेंगे? यहाँ पे हमारे पास हार्मोन बनेंगे, कौन से? ऑक्सीटोसिन और एडीएच। और ये हमारे पास एक नर्व के साथ ये नर्व बंडल्स हैं जिनके ज़रिए यहाँ से कनेक्शन इसका डायरेक्टली है पोस्टीरियर पिट्यूटरी के साथ। एंटीरियर पिट्यूटरी पे देखें ब्लड वेसल्स के साथ कनेक्शन है hypothalamus का। मेरी बात समझ आ रही है? एंटीरियर पिट्यूटरी का कनेक्शन इसके साथ ब्लड वेसल वाला है, यहाँ पे इसका कनेक्शन डायरेक्ट है। ऐसे लग रहा है कि ये hypothalamus का ही हिस्सा है, hypothalamus की ही एक्सटेंशन है, इसीलिए पोस्टीरियर पिट्यूटरी को हम लोग बोलते हैं it is the extension of hypothalamus, it is the extension of hypothalamus, कि ये hypothalamus ही है लेकिन ये अपने रास्ते से निकल के नीचे आ गया है, नीचे आ गया है। और यहाँ पे क्या कर रहा है, बनते यहाँ पे हैं, आके यहाँ पे स्टोर होते हैं हार्मोन्स ऑक्सीटोसिन और एडीएच। अभी हम इनका फंक्शन वगैरह सारा कोई देखेंगे। और ये रिलीज़ कर दिए जाते हैं जब हमें ज़रूरत होती है। यहाँ पे ब्लड वेसल आपको नज़र आ रही होंगी, इनके ज़रिए रिलीज़ कर दिया जाता है जब हमें ज़रूरत होती है। लेकिन एंटीरियर साइड पे यहाँ पे इनका कनेक्शन कैसे है? ब्लड वेसल के साथ है। यहाँ पे इसके हार्मोन खुद ये बनाएगा, पिट्यूटरी खुद बनाएगा, क्योंकि ये असल पिट्यूटरी है, true pituitary is the anterior pituitary. यहाँ पे ये अपने हार्मोन बनाएगा T S H, F S H, L H, A C T H, G H और हमारे पास पी आर एल। ओके, तो ये हार्मोन यहाँ पे बने, ऐसा नहीं है कि इनको कोई कंट्रोल करने वाला नहीं है, कंट्रोल यहाँ इन हार्मोन्स ने भी होना है विद hypothalamus. Hypothalamus यहाँ से मैसेज भेजेगा, कुछ हार्मोन यहाँ पे बनाएगा। और जैसा कि हमने पिछली एग्जांपल के अंदर देखा है, T R H, T R H किसको कहाँ बन रहा था? Hypothalamus के अंदर। और यहाँ से ये जाके किसको रेगुलेट कर रहा है? टी एस एच को। अब आ, वो कहाँ पे बन रहा है? पिट्यूटरी के अंदर। अब दोबारा से अपनी इमेज के अंदर आते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है जी टी एस एच बन रहा है, यहाँ पे बिल्कुल बन रहा है, लेकिन इसको कंट्रोल कौन कर रहा है? T R H. T R H कहाँ पे बनेगा? ऊपर पिट्यूटरी के hypothalamus के अंदर।
हाँ, मेरी बात दोबारा से सुनिएगा। TSH इसका अपना हार्मोन है, लेकिन इसको कंट्रोल कौन कर रहा है? TRH। TRH कहाँ पे बनेगा? Hypothalamus के अंदर। ये किसके ज़रिए नीचे आएगा? ब्लड वेसल्स के ज़रिए नीचे आएगा, ब्लड वेसल्स के ज़रिए नीचे आएगा। जबकि ऑक्सीटोसिन और ADH वो हम पढ़ते तो पिट्यूटरी के Hormones के अंदर ही हैं, लेकिन वो असल में पिट्यूटरी के Hormones हैं नहीं, वो बस वहाँ पे स्टोर हो रहे हैं। असल में वो कहाँ पे बन रहे हैं? Hypothalamus में। ओके, ये बात। और इस एरिया को, ये जो कनेक्शन है नर्व्स का, ब्लड वेसल्स का, इसको बोलते हैं इन्फंडिबुलम। क्या बोलते हैं? इन्फंडिबुलम। ओके, और ये आपने याद रखना है। और ये जो ब्लड वेसल्स का सिस्टम है इसको बोलते हैं hypophyseal portal system, hypophyseal portal system, hypophyseal portal system. दोबारा रिपीट करूँ, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर ये ना हो, क्या इन दोनों का कनेक्शन होगा? बिल्कुल नहीं होगा, सारा का सारा गेम ख़राब हो जाएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। अगर आपको ये तमाम की तमाम डिटेल समझ आ गई है, एक रफ सा खाका आपने बना रही है कि एक ऊपर hypothalamus है, नीचे पिट्यूटरी है। पिट्यूटरी के दो टाइप्स हैं, anterior pituitary, posterior pituitary. Anterior pituitary से छः हार्मोन निकल रहे हैं जो कि उसके अपने हैं। इनको रेगुलेट करने के लिए ऊपर से कोई हार्मोन आएगा विद द ब्लड वेसल्स, जबकि पोस्टीरियर पिट्यूटरी के अपने हार्मोन नहीं हैं, वो ऊपर से बने बनाए जाते हैं, यहाँ पे थोड़ी देर के लिए रुकते हैं, जब ज़रूरत पड़ती है निकाल दिए जाते हैं। उनमें कौन है? दो हैं, ऑक्सीटोसिन और ADH। ओके, बात क्लियर होगी। अब आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग अब कुछ चीज़ों को देखते हैं। Hypothalamus को हम लोगों ने थोरली थोड़ा सा स्टडी करना है, उसके बाद हम पिट्यूटरी को थोरली स्टडी करेंगे। location की बात करें hypothalamus की, तो ये anterior part of the diencephalon के ऊपर होता है। ब्रेन का एक पार्ट होता है डायनसेफेलॉन। डायनसेफेलॉन किस किस से मिलकर बना होता है? Hypothalamus से, थैलेमस से और सब थैलेमस से। ये तमाम के तमाम structures जो होते हैं ये डायनसेफेलॉन बनाते हैं। Ventral and inferior to the thalamus. मैंने आपको बताया कि डायनसेफेलॉन का एक पार्ट थैलेमस भी है। थैलेमस क्या है? रिले सेंटर। न्यूरो anatomy के अंदर इस चीज़ को हम देखते हैं। एक जगह है ब्रेन की जिसको हम थैलेमस बोलते हैं, जो कि हमारे पास बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एरिया। उसके वेंट्रल, वेंट्रल किसको बोलते हैं? आगे और इन्फीरियर साइड पे। मिसाल के तौर पे ये थैलेमस है, इसके आगे और इन्फीरियर साइड ये बनती है, तो यहाँ पे करके ये होगा हमारे पास क्या? Hypothalamus डायनसेफेलॉन के अंदर। ओके, अब इसके फंक्शन जो most important part, control center for the autonomic nervous system. It is the control center for the autonomic nervous system. Autonomic nervous system मैंने आपको बताया था ऐसा सिस्टम होता है, दो सिस्टम होते हैं हमारे पास, एक सोमैटिक और एक ऑटोनोमिक। सोमैटिक जो हमारी बॉडी की मूवमेंट्स वगैरह कराता है, जो हमारे कंट्रोल के अंदर, ऑटोनोमिक हमारे कंट्रोल के अंदर नहीं है। इसके आगे दो टाइप, पैरासिम्पैथेटिक और सिम्पैथेटिक, ये हम बात करेंगे कभी मौका मिला तो। यहाँ पे बस आपने ये याद रखना है कि hypothalamus का रोल होता है ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के अंदर, उन चीज़ों के अंदर जो हमारे कंट्रोल के अंदर नहीं होती। अभी हम देखते हैं For example thirst and hunger regulation, thirst and प्यास लगना और भूख लगना, ये हमारे कंट्रोल के अंदर है नहीं है, तो ये ऑटोनॉमिक फंक्शन है और ये कंट्रोल कौन कर रहा है? हमारा hypothalamus. इसी तरह थर्मो रेगुलेशन, आपको जब कभी आपको ठंड लगने लग जाती है, कभी गर्मी लगने लग जाती है, कभी आपका जिस्म गर्म हो जाता है, कभी आपका जिस्म ठंडा हो जाता है, ये भी कौन कंट्रोल कर रहा होता है? Hypothalamus. It is a autonomic nervous system का कंट्रोल। क्या आप अपना बॉडी टेम्परेचर खुद एडजस्ट कर सकते हैं? मैं कहूँ यार बाहर जो है वो बहुत गर्मी है, मैं अपने आप को थोड़ा ठंडा कर लूँ, क्या ऐसा होता है? बिल्कुल नहीं होता। तो ये तमाम का तमाम कंट्रोल कौन कर रहा होता है? Hypothalamus कर रहा होता है। Hypothalamus के आगे एरियाज़ बनाए हुए हैं, कौन कौन से एरिया हैं, क्या क्या काम करते हैं उसके बेसिस के ऊपर, अभी हम उनको भी डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ते हैं। Production of hypothalamus hormone mostly affect the hormonal secretion of the anterior pituitary. ये बात हमने की है कि hypothalamus के जो Hormones हैं वो anterior pituitary के Hormones को इफेक्ट करते हैं। मैंने बताया था TRH ऊपर बना, उसने आके TSH को रेगुलेट करना है और TSH ने आगे जाके थायराइड पे ऊपर एक्ट करना है। Secretion and storage of ADH and oxytocin, ये बनाता भी है, सक्रीट भी करता है और स्टोर भी करता है ADH को, ऑक्सीटोसिन, ADH और ऑक्सीटोसिन को। ओके, ये आपने हमेशा याद रखना है। ADH and oxytocin are produce in the supra optic nucleus and paraventricular nucleus. इसकी हमने बात की है कि ये एरियाज हैं of the hypothalamus. Both hormones are transported to the posterior pituitary via neurophysin. Neurophysin हमारे पास प्रोटीन्स हैं, ये आप कह लें कि एक तो मैंने आपको बताया उनका डायरेक्ट कनेक्शन भी है। यहाँ पे देखिए ये हमारे पास डायरेक्ट कनेक्शन था, नर्व्स का डायरेक्ट कनेक्शन था, नीचे को आ रही थी, एक्सटेंड कर रही थी, इनको बोलते हैं एक्सॉन्स, ये नीचे को आ रहे हैं। लेकिन बना तो हार्मोन यहाँ पे है ना, तो इसको नीचे लाने के लिए हमारे पास जो प्रोटीन बनाई जाती है उसका नाम क्या है? उसका नाम यहाँ पे उसने लिखा हुआ है न्यूरोफाइसिन। न्यूरोफाइसिन क्या है? ग्रुप ऑफ कैरियर प्रोटीन जो उठा के ऊपर से नीचे ला रही होती है। Understand? And release in the circulation as needed, जब ज़रूरत होती है इसको सर्कुलेशन में रिलीज कर दिया जाता है। Reception and integration of sensory input. अब इसके पास इंफॉर्मेशन किधर से आती है? इसको इल्हाम थोड़ी हो जाता है कि बॉडी के अंदर मिसाल के तौर पे आ, किसी चीज़, किसी केमिकल की कमी है या ज़्यादती है, तो ये कैसे सेंस करता है? इसके अंदर कोई सेंसरी इनपुट देने के लिए कोई एरियाज़ होते हैं, उन एरियाज़ को क्या बोलते हैं? दो एरियाज़ बड़े इंपॉर्टेंट हैं, एरिया पोस्ट्रीमा एंड OVLT। अब ये लिखने का क्या मकसद है? ये लिखने का मकसद ये है कि ब्रेन जो होता है, मैंने आपको बताया hypothalamus किसका हिस्सा है? डायनसेफेलॉन। डायनसेफेलॉन क्या है? ब्रेन।
अब ब्रेन का जो हिस ब्रेन होती है उसकी जो हमारे पास जो आम सर्कुलेशन होती है, जो हमारे बॉडी के अंदर घूम रहा होता है ब्लड, वो ब्लड हमारे जो है वो उसके साथ मिक्स नहीं होता with the blood of the brain. हमारा ये ब्लड जो है ये ब्रेन की तरफ नहीं जाता। दोबारा से मैं बात बताता हूँ कि ये जो ब्लड है ये डायरेक्टली ब्रेन के अंदर नहीं जाता, इनके दरमियान एक पर्दा होता है जिसको हम ब्लड ब्रेन बैरियर बोलते हैं। लेकिन कुछ जगहों के अंदर ब्रेन के ये ब्लड ब्रेन बैरियर नहीं होता, डायरेक्टली ब्रेन के हिस्से ब्लड ले रहे होते हैं। डायरेक्टली ब्रेन के हिस्से क्या कर रहे होते हैं, ब्लड के साथ इन टच होते हैं। Most of the brain directly brain blood के साथ इन टच नहीं होता, लेकिन कुछ कुछ एरियाज़ के ऊपर ब्लड ब्रेन बैरियर नहीं होता। उनमें से एरियाज़ हैं एरिया पोस्ट्रीमा और ओ वी एल टी। और भी बहुत सारे एरियाज़ होते हैं जो हमारे पास जहाँ पे ब्लड ब्रेन बैरियर नहीं होता। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपने रिवीजन करनी हो, ये है मेरे पास यहाँ पे करके पिट्यूटरी, और पिट्यूटरी के ऊपर होगा यहाँ पे करके hypothalamus, और यहाँ पे है ओ वी एल टी एरिया, और एरिया पोस्ट्रीमा कहाँ पे है, यहाँ पे करके, ओके, मेडुला के पास करके। तो एरिया पोस्ट्रीमा के ऊपर भी ब्लड ब्रेन बैरियर नहीं है और यहाँ पे भी ब्लड ब्रेन बैरियर नहीं है। इसके अलावा और भी हमारे पास एरियाज़ होते हैं जहाँ पे ब्लड ब्रेन बैरियर नहीं होता। पाइनियल ग्लैंड के ऊपर नहीं होता, सब कमिशरल ऑर्गन के ऊपर नहीं होता, सब फॉर्निकल ऑर्गन के ऊपर नहीं होता। तो ये सारे के सारे एरियाज़ वो हैं जहाँ पे डायरेक्टली ब्रेन के ये एरियाज़ ब्लड के कॉन्टैक्ट के अंदर आ जाते हैं और ये सेंस कर लेते हैं कि क्या चल रहा है। Hypothalamus के लिए कौन से इंपॉर्टेंट है, O V L T most important और एरिया पोस्ट्रीमा। यहाँ पे सेंस करके यहाँ पे सिग्नल भेजे जाते हैं और मामला चलाए जाते हैं। यहाँ पे तो डायरेक्टली ये इसके करीब पड़ा हुआ है तो ये चेक कर लेगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब हम लोगों ने ये तमाम के तमाम फंक्शंस को पढ़ लिया है, लेकिन इनको याद कैसे किया जाए। थर्स्ट एंड हंगर की तो मैंने आपको बात बता दी है, थर्मो रेगुलेशन की भी बात बता दी है कि टेम्परेचर को भी कंट्रोल करता है। इनको याद करने का तरीका है जी ten hats, ten hats, ten hats, ten hats एक निमोनिक निमोनिक है। निमोनिक किस तरह की चीज़ें होती हैं कि आपको याद करने में आसानी दी, आपको पता ही होगा। तो <clears throat> क्या है जी, टी से क्या बनेगा, ए से कुछ बनेगा, एन से कुछ बनेगा, फिर H A T S से, ये सिंगल सिंगल वर्ड हैं, ये हमें बताएंगे कि क्या फंक्शन है। टी से thirst and water balance, A से अडीनो हाइपोफेसिस कंट्रोल। अडीनो हाइपोफेसिस क्या है, it is the other name of anterior pituitary. तो एंटीरियर पिट्यूटरी को कंट्रोल करता है, बिल्कुल करता है। Neuro hypophysis pituitary, posterior pituitary के साथ भी इसका कनेक्शन है, बिल्कुल है। ऑक्सीटोसिन और हमारे पास दो हार्मोन बना रहा है, ए डी एच और ऑक्सीटोसिन। इसके अलावा हंगर को कंट्रोल करता है, एंगर को कंट्रोल करता है, टेम्परेचर को कंट्रोल करता है और सेक्सुअल फंक्शन भी परफॉर्म करता है। ओके, ये तमाम के तमाम फंक्शन है। इसकी डिटेल अभी हम देखते हैं कैसे करता है। आप पढ़ सकते हैं अगर आप वीडियो को पॉज करके पढ़ना चाहते हैं, लेकिन मैं टाइम को बचाने के लिए आगे बढ़ता हूँ।
आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारे पास Hormones की बात करते हैं जो कि hypothalamus रिलीज़ करता है। कितने हार्मोन रिलीज़ करता है? अच्छा, हार्मोन जितने भी ये रिलीज़ करेगा ना तो उसको हमने दो कैटेगरीज़ के अंदर डिवाइड किया हुआ है। एक हार्मोन वो है जो कि इनहिबिट करेंगे, जहाँ पे वो जाके अफेक्ट करेंगे। मिसाल के तौर पे hypothalamus का कोई भी हार्मोन है जिसको मैं बोल रहा हूँ इनहिबिटिंग हार्मोन है, स्टॉपिंग हार्मोन है, वो अगर पिट्यूटरी के अंदर जाता है तो पिट्यूटरी से पिट्यूटरी के फंक्शन को स्टॉप कर देगा। अगर वहाँ पे कोई हार्मोन बन रहा है तो उसको नहीं बनने देगा। इसी तरह कुछ रिलीजिंग हार्मोन होते हैं, वो अगर बनेंगे तो वो अगर पिट्यूटरी के ऊपर जाएंगे तो पिट्यूटरी से कहेंगे और बनाओ और बनाओ। ओके, अंडरस्टैंड। तो इनहिबिटिंग Hormones की बात करते हैं पहले। इनहिबिटिंग हार्मोन कौन से होते हैं हमारे पास? Somatostatin और Dopamine. Somatostatin और Dopamine, ये अगर हमारे पास hypothalamus के अंदर बनते हैं और कहीं पे हम इनको भेजते हैं तो ये क्या करेंगे, उस जगह की सक्रीशन को स्टॉप करेंगे। उस जगह की सक्रीशन को क्या करेंगे, स्टॉप। और बिल्कुल इसी तरह हमारे पास जो रिलीजिंग हार्मोन होंगे वो अगर एर, किसी एरिया के ऊपर जाके हम बम्बार करते हैं उनको या hypothalamus भेजता है तो वो वहाँ की सक्रीशन को बढ़ा देंगे, ख़ास तौर पे पिट्यूटरी की। Okay, increase the hormonal secretion from the pituitary. तो इसकी क्या क्या एग्जांपल्स हैं? TRH, हम बार बार इसकी एग्जांपल दे रहे हैं, thyrotropin releasing hormone. Okay, thyrotropin releasing hormone. इसके अलावा Corticotropin-Releasing Hormone. मैं मोस्टली एब्रीवेशन ही यूज़ करूँगा। TRH किसको बोलते हैं? Thyrotropin releasing hormone. CRH किसको बोलते हैं? Corticotropin-Releasing Hormone को। GnRH किसको बोलते हैं? Gonadotropin-Releasing Hormone को। GHRH किसको बोलते हैं? Growth Hormone-Releasing Hormone को। ग्रोथ हार्मोन, इसका तो नाम ही बता रहा है कि ग्रोथ हार्मोन को रिलीज़ करवाएगा। ओके, और हम लोग आगे जाके देखते हैं कि क्या क्या करते हैं। थायर Thyrotropin-Releasing Hormone क्या करता है? ये आगे जाके TSH की सक्रीशन करवाता है और TSH आगे टी थायराइड के ऊपर जाके एक्ट करता है और T3 और T4 की कंसंट्रेशन को बढ़ाता है। तो ये दो हार्मोन आपने याद रखने हैं। Somatostatin और Dopamine क्या करवाएंगे? सक्रीशन को पिट्यूटरी की डिक्रीज़ कराएंगे। जबकि ये चार हमारे पास hypothalamus के Hormones ये क्या करवाएंगे? सक्रीशंस को इंक्रीज़ करवाएंगे, सक्रीशन को इंक्रीज़ करवाएंगे। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। आगे हम देखते हैं कि थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन के hypothalamus असल में बना हुआ किस चीज़ से होता है। Hypothalamus हमारे पास बेसिकली इसके चार न्यूक्लियाई होते हैं, चार न्यूक्लियर ग्रुप होते हैं। न्यूक्लियाई का क्या मतलब है? न्यूक्लियाई का मतलब है एक एरिया, एक जगह जिसको हमने मखसूस किया हुआ है। मिसाल के तौर पे ये एक बॉक्स है, ये सारा का सारा hypothalamus है। अब इसका कोई एरिया, ये वाला एरिया मिसाल के तौर पे कोई हार्मोन बना रहा है, कोई काम कर रहा है, ये एरिया कोई और काम कर रहा है, ये एरिया कोई और काम कर रहा है। तो इनको हम सिंपली क्या बोलते हैं, ये न्यूक्लियर ग्रुप है, ये दूसरा न्यूक्लियर ग्रुप है, और ये तीसरा न्यूक्लियर ग्रुप है, तो उनके हमने नाम रख दिए हैं। तो टोटल चार होते हैं। आगे उनकी सब टाइप्स हैं, वो भी हम देखेंगे। तो एक है सुप्रा ऑप्टिक, दूसरा है ट्यूबरल, और तीसरा है मैमिलरी, और चौथा है प्री ऑप्टिक। सुप्रा ऑप्टिक और प्री ऑप्टिक दोनों के अंदर ऑप्टिक आते हैं। मैमिलरी, मैमिलरी, मैमिलरी को आप याद रखें कि ये मेमोरी के अंदर हेल्पफुल होता है। और ट्यूबरल, ट्यूबरल तो ट्यूबरल ही है, हमने अभी देखना है आगे इनको डिटेल के अंदर भी। इनकी आगे डिफरेंट हमारे पास न्यूक्लियर, मिसाल के तौर पे ये एरिया को मैं कह देता हूँ ये सुप्रा ऑप्टिक है, इसकी इसके आगे छोटे छोटे न्यूक्लियाई होते हैं। मिसाल के तौर पे इसका ये एरिया, इसका ये एरिया, इसका ये एरिया। तो आगे भी हम इनको फर्दर देखते हैं डिटेल के साथ। बेसिकली ये आपकी न्यूरो anatomy के टॉपिक भी क्लियर हो रहे हैं। इसी तरह इनपुट एरिया की मैंने आपको बात की थी, एरिया पोस्ट्रीमा जो कि मेडुला ओब्लोंगाटा के अंदर होता है। ये वो एरियाज होते हैं जो कि इनपुट दे रहे होते हैं hypothalamus को। दूसरा हम लोगों ने वी ओ एल टी की बात की थी, वो होता है vascular organ of lamina terminalis. Okay, ये बेसिकली क्या डिटेक्ट कर रहा होता है, ऑस्मोलैरिटी को डिटेक्ट कर रहा होता है। ऑस्मोलैरिटी क्या होती है कि हमारे पास कितने सलूट हैं ब्लड के अंदर, ब्लड की ऑस्मोलैरिटी को डिटेक्ट कर रहा होता है, क्योंकि यहाँ से हमारे पास हार्मोन निकलना होता है A D H. A D H मैंने कहा था ए डी एच की क्या ख़ास बात है, वो hypothalamus का ही हार्मोन है, लेकिन वो कहाँ जाके स्टोर होता है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी के अंदर, न्यूरो हाइपोफिसिस के अंदर। तो बहुत ज़रूरी है। वो क्या करता है, उसका फंक्शन अगर आपको पता है तो इस बात का आपको समझ आ जाएगी कि ऑस्मोलैरिटी को क्यों चेक कर। ए डी एच ने आगे जाके ऑस्मोलैरिटी को बढ़ाना या कम करना होता है। ऑफ कोर्स हमारे पास बेसिकली वो ऑस्मोलैरिटी को कम ही करता है। कैसे कहता है मैं आपको बताता हूँ। वो सेंस कर रहा होता है कि मिसाल के तौर पे ये ब्लड है, मैं आपको यहीं पे बता देता हूँ थोड़ा सा, फिर मैं आगे नहीं बताऊँगा। <clears throat> ये ब्लड है, ब्लड के अंदर क्या होते हैं, सोडियम के आइंस हैं। लेट्स सपोज ब्लड के अंदर क्या है, सोडियम के आइंस हैं। अब ये सोडियम के आयन ज़्यादा होंगे तो ऑस्मोलैरिटी ज़्यादा होगी, सोडियम के आयन कम होंगे तो ऑस्मोलैरिटी कम होगी। इस एरिया ने चेक करना होता है कि सोडियम के आयन बढ़े हुए हैं या कम है। अब तरीकाकार क्या है, सोडियम के आयन कैसे बढ़ सकते हैं कि मैं ब्लड को निकाल दूँ, ब्लड को निकाल दूँ। अगर ब्लड का वॉल्यूम कम होगा, ब्लड का वॉल्यूम कम होगा तो इसकी ऑस्मोलैरिटी क्या होगी, इसकी ऑस्मोलैरिटी भी हमारे पास कम हो जाएगी। ओके, ब्लड का वॉल्यूम कम, ऑस्मोलैरिटी कम, तो वो सेंस कर लेता है और इसको बोलते हैं हाइपोवोलीमिया। हाइपोवोलीमिया को सेंस करता है कि वॉल्यूम कम है ब्लड का, तो वो क्या करता है, किडनीज़ के ऊपर ए डी एच रिलीज़ करेगा, ए डी एच आगे किडनी के ऊपर इफेक्ट करेगा और किडनी से कहेगा कि पानी ज़्यादा नहीं निकालना बॉडी से। तो इस तरह हम लोग वाटर का वॉल्यूम बढ़ाते हैं, ब्लड का वॉल्यूम बढ़ाते हैं, ऑस्मोलैरिटी को दोबारा से नॉर्मलाइज किया जाता है। तो ये सारा का सारा मैकेनिज़्म होता है। आगे जाके हम मज़ीद डिटेल में इसको देखते हैं। ओवरव्यू देने के लिए बात की है कि इसकी आपको समझ आ जाए, यहाँ पे वर्ड यूज़ हो गया तो।
अब ये इन एरियाज़ के आगे फर्दर छोटे छोटे न्यूक्लियाई हैं। यहाँ पे अगर आप देखें, इनको मैंने लिखा हुआ है। सबसे पहले हमारा प्री ऑप्टिक न्यूक्लियर ग्रुप, उसके बाद सुप्रा ऑप्टिक, उसके बाद ट्यूबरल न्यूक्लियर ग्रुप, उसके बाद मैमिलरी। आगे इनके डिफरेंट न्यूक्लियाई हैं। प्री ऑप्टिक का जो न्यूक्लियस है उसको बोलते हैं लेटरल न्यूक्लियस, जो यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और भी होंगे जब हम बहुत ज़्यादा डीप जाते हैं, लेकिन आपके लिए इतना ही एमबीबीएस के लेवल तक बस इतना ही काफ़ी है कि प्री ऑप्टिक का जो न्यूक्लियस है वो लेटरल न्यूक्लियस है, एक ही है। सुप्रा ऑप्टिक का हमारे पास छः होते हैं, एक को हम बोलते हैं प्री ऑप्टिक न्यूक्लियस। ओके, अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे कंफ्यूजन आ सकती है। ऊपर है प्री ऑप्टिक न्यूक्लियर ग्रुप, यहाँ पे प्री ऑप्टिक न्यूक्लियस है, वो ग्रुप है, ग्रुप की आगे जो टाइप है लेटरल न्यूक्लियस, उसी को डिस्कस किया जाता है। ग्रुप, अब ग्रुप बस आपको याद करने के लिए मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। ओके, आपने ग्रुप्स को याद नहीं रखना, आपने किन को याद रखना है, न्यूक्लियस को, कि लेटरल न्यूक्लियस क्या कर रहा है, प्री ऑप्टिक न्यूक्लियस क्या कर रहा है, इसी तरह पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस क्या कर रहा है। पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस का जिक्र हो गया, बताएं क्या करता है। अगर आप अच्छे तरीके से वीडियो देख रहे हैं तो आपको पता चल गया होगा। इसके अलावा एंटीरियर हाइपोथैलेमिक थैलेमिक न्यूक्लियस, इसके अलावा सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियस और सुप्रा कियाज्मेटिक न्यूक्लियस। इस तरह ट्यूबरल जो न्यूक्लियर ग्रुप है उसके भी आगे हमारे पास तीन है, सॉरी मैं इधर सिक्स बोल गया हूँ, ये पाँच है। और ये है हमारे पास dorso medial hypothalamic nucleus, ventro medial hypothalamic nucleus और आर्कुएट न्यूक्लियस। ये डिफरेंट एरियाज़ हैं, मैंने आपको बताया। यहाँ पे देख भी सकते हैं आप, इनकी नंबरिंग दी हुई है, एक कहाँ पे है, दो कहाँ पे, तीन कहाँ पे है। इसी तरह मैमिलरी बॉडी के आगे दो हैं, पोस्टीरियर हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियस और मैमिलरी बॉडी। टोटल ये ग्यारह हैं। ओके, टोटल कितनी है, ग्यारह। इन्हीं को याद रखना है आपने, आपका काम चल जाएगा पूरे एमबीबीएस के अंदर। इनके अलावा इनसे बाहर न्यूरो anatomy का भी ये टॉपिक है, कोई नहीं पूछा जाएगा। इन्हीं को अब हमने डिटेल से देखना है कि लेटरल न्यूक्लियस क्या काम कर रहा है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिखा दूँ कि लेटरल न्यूक्लियस के आगे यहाँ पे इसने क्या बनाया हुआ है, ख्वाबों में क्या आ रहा है, डिशेज़ और चमचे कड़छे, तो ये हंगर वगैरह को कंट्रोल करेगा। तो यहाँ पे देखें थर्मामीटर बना हुआ है, तो ये टेम्परेचर को कंट्रोल करेगा प्री ऑप्टिक। एंटीरियर हाइपोथैलेमस यहाँ पे भी टेम्परेचर बना हुआ है, तो ये भी हमारे पास किसको कंट्रोल करेगा, थर्मो रेगुलेशन करेगा। इसी तरह यहाँ पे भी ये बना हुआ है थर्मामीटर, तो ये भी थर्मो रेगुलेशन करेगा। तो ऐसे हम अभी डिटेल से इनको देखते हैं। तो इस सिंबल्स के साथ भी आप इसको याद कर सकते हैं, याद करने के मुख्तलिफ़ तरीके हैं। आइए जी स्टार्ट करते हैं इसके न्यूक्लियाई को जल्दी से, और हम फिर हमारा hypothalamus कंप्लीट हो जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे supra optic anterior nuclear group की। Supra optic anterior nuclear group की सुप्रा ऑप्टिक हमारे पास कौन सा एरिया था? ये वाला सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियर ग्रुप की। अब हमने ये तमाम के तमाम को देखना है। ओके, इनका पहला जो हमारे पास न्यूक्लियस है वो है एंटीरियर हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियस, उसके बाद सुप्रा कियाज्मेटिक न्यूक्लियस, उसके बाद सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियस, उसके बाद पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस और प्री ऑप्टिक न्यूक्लियस। ये इसके दो, चार और पाँच, यही मैंने यहाँ पे बताए हैं आपको, दो, चार और एक, पाँच। अब हम इनको डिस्कस करते हैं। अच्छा जी, एंटीरियर हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियस ये क्या करता है? Parasympathetic parasympathetic dissipation of heat, मतलब कि पैरासिम्पैथेटिक, मैंने आपको बताया था ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के दो टाइप्स होती हैं, पैरासिम्पैथेटिक और सिम्पैथेटिक। पैरासिम्पैथेटिक हमें कूल करता है, रिलैक्स करता है, तो ये क्या करता है? डिसिपेशन ऑफ द हीट, यानी कि एक कूलिंग इफेक्ट देता है। तो अगर तो ये सही तरीके से काम नहीं करेगा, इसका फंक्शन पहले समझिए, ये क्या कर रहा है, अगर बॉडी के अंदर गर्मी है तो ये पसीना पसीना निकालता है, कूलिंग सिस्टम को एक्टिवेट करता है, बॉडी को कूल करता है। अगर ये फंक्शनल नहीं है तो क्लिनिकल सिग्निफिकेंस क्या होगी? अगर इसके अंदर इंजरी हो जाए इस एरिया के अंदर, हाइपरथर्मिया, बॉडी का टेम्परेचर बढ़ सकता है जो कि इमरजेंसी है। आगे है जी सुप्रा कियाज्मेटिक न्यूक्लियस, ये क्या करता है? Regulate the circadian rhythm. Circadian rhythm क्या होता है? And receive visual stimuli from the retina. Circadian rhythm होता है कि कब सोना है, कब जागना है। आप देखते हैं जब रात होती है तो आपकी जो है वो नींद वाली कैफियत हो जाती है, सुस्ती सुस्ती आ जाती है। हो सकता है किसी का सर्केडियन रिदम बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ हो, उसको दिन में नींद आती हो, रात को ना आती हो, तो उसको बोलते हैं सर्केडियन रिदम डिसऑर्डर। अच्छा जी, तो अगर तो इसके अंदर इंजरी आ जाए इस एरिया के अंदर तो क्या होता है? स्लीप डिसऑर्डर होता है, इंसोमनिया होता है। इसके बाद आ गया supra optic nucleus. Supra optic nucleus और पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस मैंने आपको बताया था, ये दोनों बड़े इंपॉर्टेंट हैं। क्या रिलीज़ करते हैं? एडीएच और ऑक्सीटोसिन, एडीएच एंड ऑक्सीटोसिन। अच्छा जी, इसके अलावा सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियस क्या कर रहा है? रेगुलेट वाटर बैलेंस। वो कैसे कर रहा है? मैंने आपको बताया एडीएच के जरिए, ये भी रेगुलेट वाटर बैलेंस। अच्छा जी, both hormone are transported to the posterior. ये बार बार वही बात कर रहा है कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी के अंदर जाएंगे, वहाँ से हमारे पास ये निकाले जाएंगे जब ज़रूरत पड़ेगी। अच्छा, पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस ना सिर्फ एडीएच और ऑक्सीटोसिन बनाता है बल्कि ये और भी हार्मोन बनाता है जो कि आगे जाके वर्क करते हैं, जैसा कि TRH, thyrotropin releasing hormone, corticotropin releasing hormone और Somatostatin. ये तीन मैंने हार्मोन यहाँ पे लिखे हैं, वैसे तो ये टोटल पाँच हैं, लेकिन तीन जो ऊपर वाले, ये ये दो जो ऊपर वाले हैं ये हमारे पास क्या थे? स्टिमुलेटरी हार्मोन थे। ओके, स्टिमुलेटरी। और Somatostatin क्या था? इनहिबिटरी हार्मोन। ये हमने बात कर ली। अगर तो लेट्स सपोज ये वाटर रेगुलेशन कर रहे हैं ये areas with the help of ADH, अगर तो वाटर की रेगुलेशन ना करें तो ये क्या करेंगे, बहुत ज़्यादा पेशाब आएगा पेशेंट को। तो इन एरियाज़ के अंदर इंजरी हो तो एक बीमारी हो जिसको बोलते हैं diabetes insipidus, diabetes insipidus. Last में हमारे पास pre optic nucleus. Pre optic nucleus क्या करता है, ये रेगुलेट करता है सेक्सुअल फंक्शंस को and secretion of gonadotropin hormones. Gonadotropin hormones हमारे पास क्या करते हैं, आगे से इनको बोलते हैं सेक्स Hormones. ये हमारे पास आगे जाके मेंस्ट्रुएशन फीमेल के अंदर, मेल के अंदर टेस्टीज़ की फॉर्मेशन और टेस्टीज़ से स्पर्म की फॉर्मेशन, ये तमाम के तमाम करते हैं। अगर इसके अंदर प्रॉब्लम हो तो कालमन सिंड्रोम होता है। कालमन सिंड्रोम हमारे पास बच्चों के अंदर होता है, जब एरिया नहीं बनता, प्री ऑप्टिक न्यूक्लियस सही तरीके से नहीं बनता, तो क्या उनके अंदर प्यूबर्टी आएगी, क्या उनके अंदर फीमेल है तो उसके अंदर मेंस्ट्रुएशन साइकिल स्टार्ट होगा, नहीं होगा। तो वहाँ पे हम इसको डिस्कस करते हैं। ओब्स गाइनी का यह टॉपिक है Kallmann syndrome. Okay, thermo regulation भी करता है, जो कि इसका मेन रोल नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत ये थर्मो रेगुलेशन के अंदर भी हेल्प आउट करता है। तो ये हो गया हमारे पास सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियर ग्रुप या एंटीरियर न्यूक्लियर ग्रुप भी इसको बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं, ट्यूबरल न्यूक्लियर ग्रुप की बात करते हैं। इसके जो हमारे पास इम्पोर्टेंट न्यूक्लियाई हैं, पहला है डोर्सोमीडियल हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियस। ये क्या करता है जी, ये रेगुलेशन करता है किसकी, थर्स्ट एंड एपिटाइट की, थर्स्ट एंड एपिटाइट की, और बॉडी वेट की रेगुलेशन करता है। भूख प्यास आपकी जो है वो ये आप समझ रहे हैं ना कि अगर तो हमारे पास भूख लगे ही ना, लेट्स सपोज भूख लगे ही ना, इसको क्या बोलते हैं, हाइपोफेजिया। हाइपोफेजिया तो बंदा क्या होगा, पतला हो जाएगा बिल्कुल, ठीक है, उसको भूख नहीं लग रही, उसका ये एरिया डैमेज हो गया। इसके अलावा कार्डियोवास्कुलर रिस्पॉन्स टू स्ट्रेस, हमारे पास जब स्ट्रेस आता है तो बीपी वगैरह को भी ये कंट्रोल करता है। ओके, सर्केडियन रिदम को भी कंट्रोल करता है, लेकिन मेन काम सर्केडियन रिदम का हमारे पास <clears throat> इसका नहीं है। मेन काम इसका क्या है, थर्स्ट एंड एपिटाइट वगैरह को कंट्रोल करना। ओके, और हाइपोडिस्पिया, और ये भी इसका हमारे पास अगर इसके अंदर डैमेज आ जाए तो हमें हाइपोडिस्पिया भी देखने को मिलता है। आगे बढ़ते हैं, आगे है जी ventromedial hypothalamic nucleus. Ventromedial hypothalamic nucleus क्या करता है, स्टाइटी प्रोड्यूस करता है, स्टिमुलेश स्टिमुलेटेड बाय लेप्टिन। लेप्टिन एक हार्मोन होता है। मिसाल के तौर पे मैं खाना खा रहा हूँ तो खाना खाते खाते मेरे जो सेल्स हैं वो लेप्टिन बनाना स्टार्ट कर देंगे। लेप्टिन जाके hypothalamus के वेंट्रोमीडियल हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियस के ऊपर जाके अटैक करेगा और इसको बताएगा कि भाईजान स्टाइटी दे दो। स्टाइटी बोलते हैं सुकून आना। खाने के बाद आपको, आप एक रोटी खाते हो, डेढ़ रोटी खाते हो, उसके बाद आपका दिल नहीं करता कि मैंने खाना नहीं खाना हो। स्टमक में तो जगह होती है, आप दो रोटियां भी खा सकते हो, लेकिन आप कहते हो मैंने नहीं खाना। वो किस वजह से होता है? वो स्टाइटी की वजह से होता है। स्टाइटी कहते हैं कि पेट का भर जाना। वो कौन कंट्रोल कर रहा होता है? वेंट्रोमीडियल हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियस। अब लेट्स सपोज किसी पेशेंट के अंदर ये एरिया सही तरीके से फंक्शनल नहीं है तो क्या होगा? हाइपरफेजिया, ओबेसिटी, डिसइनहिबिशन, कि वो अपने आप को रोक नहीं पाएगा, उसको हाइपरफेजिया हो जाएगा, भूख ज़्यादा लगेगी, ओबेसिटी, मोटापा हो जाएगा। अंडरस्टैंड? हर चीज़ क्लियर है।
उसके बाद है जी आर्कुएट हाइपोथैलेमिक्स न्यूक्लियस। ये क्या करता है? Project to the portal vessel of the infundibulum, regulate secretion of neuroendocrine hormones from the pituitary via hypothalamus releasing hormone. ये रेगुलेट करता है सक्रीशन को न्यूरो एंडोक्राइन Hormones की फ्रॉम द pituitary gland. कौन से थे ये जी हमारे पास न्यूरो एंडोक्राइन Hormones जो हम लोगों ने बात की है पीछे, ऑक्सीटोसिन और एडीएच। ओके, इसके अलावा क्या करता है? Inhibit lactation, contain dopaminergic neuron that inhibit prolactin and GnRH release. ये हमारे पास इस एरिया के अंदर ये इनहिबिशन करता है लैक्टेशन की, मिसाल के तौर पे दूध की प्रोडक्शन ना की जाए, ठीक है, इनहिबिट लैक्टेशन। लैक्टेशन क्या बोलते हैं? फॉर्मेशन ऑफ मिल्क। तो कैसे करता है? इसके अंदर डोपामिनर्जिक न्यूरॉन्स होते हैं। डोपामिनर्जिक न्यूरॉन मैंने आपको बताया था Somatostatin और Dopamine क्या है, इनहिबिटरी Hormones हैं। तो इसके अंदर क्या होते हैं? डोपामिनर्जिक, Dopamine रिलीज़ करता है जो कि पिट्यूटरी के ऊपर इफेक्ट करते हैं। पिट्यूटरी से क्या नहीं निकलने देते? प्रोलैक्टिन नहीं निकलने देते, G N R H, G N R H नहीं निकलने देते। ओके, तो अगर तो इसके अंदर प्रॉब्लम आ जाए तो इसको हम ओवरऑल बोलते हैं neuro endocrine dysregulation. Neuro endocrine dysregulation क्योंकि ये वो एरिया है जो आगे से ऑर्डर दे रहा है कि प्रोलैक्टिन ना बनाया जाए, GnRH ना बनाया जाए, इसी तरह न्यूरो एंडोक्राइन Hormones ना भेजे जाएं या ना भेजे जाएं, सारा का सारा इसका काम होता है। ओके, आगे आ गया हमारे पास मैमिलरी बॉडी। मैमिलरी न्यूक्लियर की बात करते हैं, इसको पोस्टीरियर भी बोला जाता है। इसके दो इंपॉर्टेंट न्यूक्लियर हैं, पोस्टीरियर हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियस और मैमिलरी बॉडी। मैमिलरी बॉडी तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, इसका नाम ही मैमिलरी है। क्यों है? Because it control the memory. Okay, और ये हिप्पोकैम्पस से भी इंफॉर्मेशन लेता है, एक और एरिया होता है और project to the anterior thalamic nucleus, anterior thalamic. ये पूरा एक साइकिल है जिसको हम लोग बात करते हैं न्यूरो anatomy का, जब हम लोग टॉपिक पढ़ते हैं लिम्बिक सिस्टम के अंदर। ओके, तो उसके अंदर मैंने मेरी लिम्बिक सिस्टम की एक वीडियो पढ़ी भी है, आप देख सकते हैं। अच्छा जी, पोस्टीरियर हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियस क्या करता है? ये सिंपैथेटिक इफेक्ट करता है, conversion of the heat, heat वगैरह की प्रोडक्शन करता है। अगर इस एरिया के अंदर प्रॉब्लम आ जाए तो अगेन हाइपोथर्मिया, हीट नहीं बनेगी, हाइपोथर्मिया हो गया, बॉडी ठंडी हो जाएगी। अगर मैमिलरी बॉडी के अंदर प्रॉब्लम आ जाए तो क्या होगा? Wernicke encephalopathy, Wernicke's encephalopathy. Wernicke encephalopathy के अंदर क्या होता है कि ये ज़्यादातर क्रॉनिक अल्कोहलिक पेशेंट के अंदर, शराबियों के अंदर होता है। शराबियों को याद नहीं रहता। क्यों नहीं रहता? क्योंकि अल्कोहलिक के अंदर क्या होता है, मेमोरी बॉडी के फंक्शन जो है वो ऑब्लिटरेट हो जाता है, वो सही काम नहीं करता, जिसकी वजह से हमारे पास <clears throat> मेमोरी उनकी डिस्टॉर्टेड रहती है, अल्कोहल जाके अटैक करती है मैमिलरी बॉडी के ऊपर और ये तमाम के तमाम प्रॉब्लम करती है। वर्निक एंसेफेलोपैथी के हमारे पास दूसरी भी प्रेजेंटेशन होती हैं, क्योंकि ये मेरा टॉपिक नहीं है, मैं इसके ऊपर नहीं जाने लगा। तो आगे बढ़ते हैं, हमारे पास है प्री ऑप्टिक लास्ट वाला या एंटीरियर पोस्टीरियर न्यूक्लियर ग्रुप। ये हमारे पास इससे क्या बनता है, मैंने आपको बताया कि प्री ऑप्टिक एक न्यूक्लियस भी है और एक प्री ऑप्टिक ग्रुप भी है, तो आपने याद रखना है ये प्री ऑप्टिक ग्रुप है, इसका जो न्यूक्लियस है वो इंपॉर्टेंट है, वो आपने याद रखना है, जिसका नाम है लेटरल न्यूक्लियस, जो कि हंगर को कंट्रोल करता है। Stimulated by the ghrelin, ghrelin और लेप्टिन ये दोनों अपोजिट वर्क करते हैं। ग्रैनिन, ग्रेलिन जो होगा वो स्टिमुलेट करेगा हंगर को, लेप्टिन जो होगा वो इनहिबिट करेगा, और ये दोनों हार्मोन कहाँ पे आके एक्ट कर रहे होते हैं, लेटरल न्यूक्लियस के ऊपर। एक और पीछे हमने न्यूक्लियस पढ़ा, आप रिवाइज करें कि जो कि ग्रेलिन की वजह से आ, उसको कंट्रोल कर रहा था, हंगर को कंट्रोल कर रहा था। अब लेट्स सपोज जो मेन एरिया जो हंगर को कंट्रोल करता है वो लेटरल न्यूक्लियस ही है। Lateral nucleus is the hunger house of the hypothalamus. अच्छा, अब लेट्स सपोज इस एरिया के अंदर प्रॉब्लम आ गई है तो क्या भूख लगेगी? नहीं लगेगी, जिसको हम बोलते हैं एक तो साइकोलॉजिकल मसला होता है एनोरेक्सिया नर्वोजा, और दूसरा हमारे पास स्टारवेशन, जो बंदा जो है बिल्कुल स्टारवेशन के अंदर चला जाएगा कि उसके स्टारवेशन बोलते हैं कहत साली को, तो जिस्म के अंदर कहत साली आ जाएगी। और बच्चों के अंदर फेलियर तो to thrive, failure to thrive, वो बड़े नहीं होंगे, अच्छे तरीके से फलेंगे फूलेंगे नहीं। तो ये तमाम के तमाम प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिल सकते हैं। आगे है जी हमारे पास ब्लड सप्लाई। ब्लड सप्लाई को देखते हैं जी क्या होती है ब्लड सप्लाई hypothalamus की, बड़ी इंपॉर्टेंट है। हमने hypothalamus को तीन एरियाज़ के अंदर डिवाइड कर लिया है ताकि हमें ब्लड सप्लाई समझने में आसानी हो। एंटीरियर, ट्यूबरल, ट्यूबरल एरिया या ट्यूबरल एक न्यूक्लियर ग्रुप ही है, और posterior area, posterior hypothalamic area. अच्छा जी, इनकी ब्लड सप्लाई क्या क्या है मैं जल्दी से इनको आपको बयान करूँगा क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं है। एंटीरियर hypothalamus को कौन सा एरिया, कौन सी ब्लड वेसल्स आ रही हैं? Anterior cerebral artery, anterior cerebral artery anterior area, बिल्कुल आसान। Anterior communicating artery, anterior area है, एंटीरियर सेरिब्रल आर्टरी है और एंटीरियर कम्युनिकेटिंग आर्टरी है। पोस्टीरियर एरिया है तो पोस्टीरियर कम्युनिकेटिंग आर्टरी है। इसी तरह पोस्टीरियर सेरिब्रल आर्टरी है और एक और ख़ास आर्टरी भी है बेसिलर आर्टरी जो पोस्टीरियर एरिया को इनर्वेट करी। ट्यूबरल एरिया को भी पोस्टीरियर कम्युनिकेटिंग आर्टरी ही इनर्वेट करती है। तो आप सर बता क्यों रहे हैं सारी की सारी इन्फॉर्मेशन? मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आपको पता होना चाहिए अगर इन आर्टरीज़ के अंदर प्रॉब्लम आए तो न्यूक्लियस डेड हो सकते हैं hypothalamus के। जब वो न्यूक्लियस डेड होंगे तो क्या होगा, वो सारे के सारे मसले मैंने डिस्कस कर दिए हैं आपके साथ कि वो आगे फंक्शन नहीं कर पाएंगे तो कौन कौन सा क्लिनिकल प्रेजेंटेशन हो सकती है, हमने वो भी देख ली है।
अब <clears throat> इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा हो गई है तो प्यारे बच्चों आप लोगों के लिए थोड़ा सा निमोनिक है ताकि आप लोगों को थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन संभालने में आसानी हो। Injury to the lateral nucleus, lateral nucleus क्या था? हंगर को कंट्रोल कर रहा था। दोबारा से आ जाते हैं, कोई मसला नहीं। ये था लेटरल न्यूक्लियस, किसका? Pre optic nuclear group. Pre optic nuclear group को बिल्कुल भूल जाएं क्योंकि आपने कंफ्यूज कर देना है इसको प्री ऑप्टिक न्यूक्लियस के साथ। तो लेटरल न्यूक्लियस को ही याद रखें। लेटरल न्यूक्लियस क्या करता है? हंगर को कंट्रोल करता है। Injury to the lateral nucleus make you lean, आपको क्या करती है? लीन कर देती है। लीन बोलते हैं पतले को, due to absence of hunger. And injury to the ventromedial nucleus make you very messy, आपको बहुत ज़्यादा मोटा कर देती है due to absence of satiety. Ventromedial nucleus कहाँ पे था? वेंट्रोमीडियल न्यूक्लियस के ऊपर भी आते हैं जी। वेंट्रोमीडियल न्यूक्लियस, ये रहा वेंट्रोमीडियल न्यूक्लियस। स्टाइटी को ये कंट्रोल करता था। ट्यूबरल न्यूक्लियर ग्रुप का ये पार्ट है। मैंने आपको बताया था यहाँ पर भी हाइपरफेजिया हो जाएगा, डिसइनहिबिशन, खुद को रोक नहीं पाओगे, मोटे हो जाओगे। ओके, आगे है जी फंक्शन ऑफ सुप्राकियाज्मेटिक न्यूक्लियस आप याद कर सकते हैं, uh, क्योंकि सुप्रा में सुप्राकियाज्मेटिक न्यूक्लियस को आप एस सी एन भी बोलते हैं। तो एस से क्या बना? Sun sensing nucleus. Sun sensing nucleus क्यों ये लिख रहा हूँ? वैसे काम क्या था सुप्राकियाज्मेटिक न्यूक्लियस का, याद है आपको? सुप्राकियाज्मेटिक न्यूक्लियस क्या कर रहा था? सर्केडियन रिदम को कंट्रोल कर रहा था, कब सोना है कब उठना है। तो वहाँ से सन सेंसिंग न्यूक्लियस, इसको हम लोगों ने अपने याद करने के लिए आप याद कर सकते हैं कि सुप्राकियाज्मेटिक न्यूक्लियस को हम क्या लिख सकते हैं? C S C N, S से सन, सी से सेंसिंग और न्यूक्लियस एन, कि ये देखता है सूरज चढ़ा है तो मैंने जागना है, सूरज नहीं है तो मैंने सोना है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं आसानी से कि सुप्राकियाज्मेटिक न्यूक्लियस का सीधे सीधे एम सी क्यूज आ जाते हैं। What is the function of suprachiasmatic nucleus, तो आपने बता देना है कि मैं इसका यह फंक्शन है। ओके, इजी पीजी। आगे जी function of hypothalamic nucleus. Hypothalamic nucleus हमारे पास क्या थे? जैसा कि supra optic nucleus, supra optic nucleus क्या कर रहा था? रिलीज कर रहा था एडीएच को, जबकि पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस क्या कर रहा है? ऑक्सीटोसिन बना रहा है। दो ही हार्मोन यहाँ पे बनते हैं जो कि मैंने कहा था कहाँ पे स्टोर होंगे, पोस्टीरियर पिट्यूटरी के अंदर। तो कैसे याद रखना है कि कौन सा न्यूक्लियस एडीएच बना रहा है, कौन सा न्यूक्लियस ऑक्सीटोसिन बना रहा है। तो सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियस एडीएच बनाता है, पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस ऑक्सीटोसिन बनाता है। दोनों बनाते तो दोनों हार्मोन है, लेकिन मेन जो एमसीक्यूज आ जाए तो आपने किसको टिक करना है? सुप्रा ऑप्टिक को। अगर एटीएच पूछा जाए, अगर ऑक्सीटोसिन पूछा जाए तो पैरावेंट्रिकुलर। इसको याद कर सकते हैं सैड पॉक्स के साथ। सैड मतलब कि सुप्रा ऑप्टिक एडीएच और ऑक्सीटोसिन ओ एक्स पैरावेंट्रिकुलर। और मैमलरी बॉडी की तो मैंने आपको पहले भी बात बता दी है कि ये मेमोरी के लिए यूज़ होता है। और अल्कोहलिक के अंदर, अल्कोहलिक के अंदर क्या होगा? मेमोरी हमारे पास सही नहीं रहेगी। उस कंडीशन का क्या नाम हमने रखा था?
उस कंडीशन का क्या नाम था, यहाँ पे देखते हैं। ये रही हमारे पास वर्निक्स एनसेफेलोपैथी की हमने बात की थी। ओके, तो इजी पीजी <clears throat> ये हमारे पास हो गया hypothalamus. अगली वीडियो के अंदर मैं पिट्यूटरी की बात करूँगा क्योंकि टाइम काफ़ी हो गया इस वीडियो का। आ, उसके अंदर हम लोग स्टार्ट करेंगे विद pituitary gland. तो पिट्यूटरी के अंदर हम देखेंगे कि क्या क्या मामलात हैं और कैसे कैसे मामलात चलते हैं।